Hello friends, welcome to model school Rajgarh. दोस्तों, लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश द्वारा विज्ञापित समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा 2016 को निरस्त कर दिया गया है। अब यह परीक्षा 3 मई 2020 को संभावित है। तो आते हैं दोस्तों, प्रेस विज्ञप्ति देखते हैं। प्रेस विज्ञप्ति दोस्तों ये है कि समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा 2016 को निरस्त किए जाने के संबंध में समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा 2016 दिनांक 27 नवंबर 2016 को प्रदेश के विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर आयोजित की गई थी। परीक्षोपरांत वादी अमिताभ ठाकुर द्वारा थाना हजरतगंज लखनऊ में कथित रूप से परीक्षा के दोनों प्रश्न पत्र आउट हो जाने के विषय में प्रथम सूचना रिपोर्ट दर्ज कराई गई, जिसकी जांच सीबीसीआईडी लखनऊ द्वारा की गई। जांचोपरांत सीबीसीआईडी द्वारा दिनांक 21 सितंबर 2018 को प्रकरण में अंतिम रिपोर्ट न्यायालय में प्रस्तुत की गई, जिसमें वादी अमिताभ ठाकुर द्वारा अंतिम रिपोर्ट के विरुद्ध आपत्ति दाखिल की गई। विशेष न्यायाधीश सीबीसीआईडी लखनऊ ने अपने आदेश दिनांक एक एक दो हज़ार बीस द्वारा सीबीसीआईडी के द्वारा प्रस्तुत अंतिम रिपोर्ट को निरस्त कर दिया है तथा प्रकरण की पुनः जांच किए जाने हेतु आदेशित किया है। इस प्रकरण में माननीय आयोग की दो सदस्यीय जांच समिति की संस्तुति एवं न्यायिक मजिस्ट्रेट सीबीसीआईडी लखनऊ के आदेश दिनांक एक एक दो हज़ार बीस को संज्ञान में लेते हुए आयोग ने यह विचार किया कि उक्त पुनः जांच कराए जाने विषयक आदेश के क्रम में प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम अनिश्चितकालीन रूप से अधर में लटक गया है। आयोग द्वारा इस तथ्य को महत्व दिया गया कि जब तक प्रश्नगत आपराधिक विवाद निस्तारित नहीं होता, तब तक प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम घोषित करने संबंधी निर्णय लिया जाना संभव नहीं होगा, जिससे अनिश्चितता की स्थिति बनी रहेगी। इस संबंध में सम्यक विचारोपरांत समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा 2016 को निरस्त करते हुए पुनर्परीक्षा कराने का निर्णय किया गया है। इसके लिए जिन अभ्यर्थियों द्वारा पूर्व में आवेदन किया गया है, उन्हें पुनः आवेदन करने की आवश्यकता नहीं होगी एवं तत्समय पंजीकृत समस्त अभ्यर्थियों को परीक्षा में सम्मिलित होने की अनुमति होगी। इसके लिए कोई पृथक से विज्ञापन जारी नहीं किया जाएगा। आगे चलते हैं दोस्तों, यह भी निर्णय लिया गया है कि इस परीक्षा को समयबद्ध तरीके से कराकर अंतिम परिणाम घोषित कराने का प्रयास किया जाएगा। इसी परिप्रेक्ष्य में प्रारंभिक परीक्षा की संभावित तिथि 3 मई 2020 नियत की गई है। तो दोस्तों देख सकते हैं आप, मई में परीक्षा होनी है और 3 मई 2020 इसकी संभावित तिथि है।
और ये प्रेस विज्ञप्ति जारी हुई है चौदह एक दो हज़ार बीस को श्री अरविंद कुमार मिश्रा, परीक्षा नियंत्रक, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के। तो दोस्तों, ये परीक्षा चूँकि जांच के दायरे में थी और काफ़ी इसमें वक्त लगता, अभ्यर्थियों का भविष्य भी हित में न रहता और कहीं ना कहीं अगर इसमें परीक्षा का प्रश्न पत्र आउट हुआ था तो दम था, इसलिए आयोग ने इस जटिलता को देखते हुए अभ्यर्थियों के हित में पुनः फैसला लिया है। तो दोस्तों, रेडी हो जाइए। अगर आपने इसका आवेदन कर रखा है तो एक बार आपको पुनः मौका मिला है तीन मई 2020 के लिए, आप अपने आप को तैयार कर लीजिए। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा, इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, चैनल पे कमेंट करना। लेकिन अगर आप मॉडल स्कूल राजगढ़ के इस खूबसूरत यूट्यूब चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.